YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से Namo App के जरिए किसानों को संबोधित आज किया जा रहा है, सीधे सुनवाते हैं आपको।
देख रहा हूं, आपके चेहरे की मुस्कान, आपका उमंग, उत्साह मेरे लिए बहुत ही खुशी का दिवस है आज। किसान हमारे अन्नदाता हैं, वे लोगों को भोजन देते हैं, पशुओं को चारा देते हैं, सारे उद्योगों को कच्ची सामग्री देते हैं। देश की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने का स्नेह, पूरा श्रेय हमारे किसान भाइयों और बहनों को जाता है। भारत खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर हो, इसके लिए हमारे किसान भाइयों बहनों ने अपना खून पसीना एक कर दिया। लेकिन समय के साथ किसान का अपना विकास धीरे धीरे सिकुड़ता चला गया। शुरू से ही देश के किसानों को उनके नसीब पर छोड़ दिया गया। हर सोच को बदलने के लिए एक निरंतर प्रयास की जरूरत थी, वैज्ञानिक प्रयास की जरूरत थी। प्रगतिशील किसानों को आगे ला करके किसानों के बीच में बदलते हुए युग के अनुसार बदलाव के लिए प्रयास करने की जरूरत थी। लेकिन उस काम में हमने बहुत साल विलंब कर दिया। पिछले चार सालों में हमने जमीन के रखरखाव से लेकर के उत्तम क्वालिटी के, अच्छी क्वालिटी के बीज तैयार हो, किसानों के लिए प्राप्त हो, बिजली पानी से लेकर के बाजार उपलब्ध कराने तक एक संतुलित और व्यापक योजना के तहत कार्य करने का हमने भरसक प्रयास किया है। और हमने तय किया कि 2022 तक देश के किसानों की आय दो गुना करने का लक्ष्य लेकर के आगे बढ़ना है, किसानों को साथ लेकर के आगे बढ़ना है, सरकार की पुरानी नीतियों में बदल करके आगे चलना है, जहां जहां कठिनाई है उन दूर कर करके आगे बढ़ना है, जहां जहां पर रुकावटें हैं उसको खत्म करके आगे बढ़ना है। और जब हमने किसानों की आय दोगुना करने की बात की तो बहुत लोग ऐसे थे जिन्होंने उसका मजाक उड़ाया, ये तो संभव नहीं है, ये तो मुश्किल है, ये कैसे हो सकता है, निराश करने का एक वातावरण बना दिया। लेकिन हमने तय किया, देश के किसान पर मेरा भरोसा था, अगर हमारे देश के किसान के सामने कोई लक्ष्य रखा जाए, आवश्यक वातावरण पैदा किया जाए, बदलाव लाया जाए, तो मेरे देश का किसान रिस्क लेने को तैयार है, मेहनत करने को तैयार है, परिणाम लाने को तैयार है और भूतकाल में उसने करके दिखाया है। हमने इसे पूरा करने के लिए लक्ष्य निर्धारित किया और उस दिशा में आप सबको किसानों को साथ लेकर के आगे बढ़ने का निरंतर प्रयास चल रहा है। इस काम को प्राप्त करने के लिए मुख्य रूप से चार बिंदुओं पर बल दिया जा रहा है। पहला है, किसान को जो लागत आती है, कच्चे माल की लागत आती है, वो कम से कम कैसे हो। दूसरा, वो जो पैदा करता है, जो उपज करता है, उसका उचित मूल्य मिले। तीसरा, किसान जो पैदा करता है, जो उपज करता है, उसकी बर्बादी रुक जाए। और चौथा, किसानी के उपरांत आमदनी के लिए वैकल्पिक स्रोत तैयार हो। देश के किसानों को फसलों की उचित कीमत मिले, इसके लिए इस बार के बजट में सरकार ने एक बहुत बड़ा फैसला किया। सरकार ने तय किया कि अधिसूचित फसलों के लिए एमएसपी उनकी लागत का कम से कम डेढ़ गुना घोषित किया जाएगा। इसमें बहुत सारी चीजों का समावेश किया गया है और मैं आपको बताता हूं, एमएसपी के लिए जो लागत जोड़ी जाएगी उसमें दूसरे श्रमिकों के परिश्रम का मूल्य जोड़ा जाएगा, मवेशी और मशीन पर जो खर्च किया जाएगा वो भी जोड़ा जाएगा, बीज और खाद का जो खर्च होगा वो भी जोड़ा जाएगा, सिंचाई का खर्च भी जोड़ा जाएगा, राज्य सरकार जो जो लैंड रेवेन्यू देते हैं वो भी जोड़ा जाएगा, वर्किंग कैपिटल पर जो ब्याज देना पड़ता है वो भी जोड़ा जाएगा।
लीज ली गई जमीन के लिए दिया गया किराया भी उसमें जोड़ा जाएगा। ये सब एमएसपी में शामिल है। इतना ही नहीं, किसान जो अपनी मेहनत करता है और उसके परिवार के सदस्य जो मेहनत करते हैं, उस मेहनत का भी मूल्य निर्धारित करके लागत के अंदर उसको भी जोड़ा जाएगा और उसके आधार पर एमएसपी तय किया जाएगा। कृषि के लिए सरकार बजट में एक निश्चित फंड आवंटित करती है। पिछली सरकार के पांच वर्षों में कृषि के लिए बजट आवंटन एक लाख इक्कीस हजार करोड़ रुपए का था, जिसे 2014 से 19 के लिए बढ़ाकर करीब करीब हमने इस पांच साल के लिए इसको दो लाख बारह हजार कर, कर, करोड़ कर दिया। यानी करीब करीब कृषि के लिए बजट डबल कर दिया। यह किसानों के कल्याण के प्रति हमारी सरकार की प्रतिबद्धता को साफ-साफ दिखाता है। आज देश में न सिर्फ अनाज का बल्कि फल, सब्जियां और दूध का रिकॉर्ड उत्पादन हो रहा है। हमारे किसान भाइयों ने पिछले 70 साल के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। पिछले 48 महीनों में कृषि के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई है। वर्ष 2017-18 में खाद्यान्न उत्पादन करीब करीब 280 मिलियन टन से अधिक हुआ है, जबकि 2010 से 2014 तक पिछली सरकार के दरमियान एवरेज औसत वो 250 मिलियन टन के आसपास रहा था। इसी तरह दलहन के क्षेत्र में भी औसत उत्पादन में दस दशमलव पांच प्रतिशत, टेन पॉइंट फाइव परसेंट एवं बागवानी के क्षेत्र में 15% यानी कि 15% की वृद्धि दर्ज की गई है। ब्लू रिवॉल्यूशन या नीली क्रांति के अंतर्गत मछली पालन के क्षेत्र में 26 प्रतिशत ट्वेंटी सिक्स परसेंट वृद्धि हुई है, तो दूसरी ओर पशुपालन व दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में करीब 24 प्रतिशत ट्वेंटी फोर परसेंट की वृद्धि हुई है। हमारा प्रयास है कि किसानों को खेती की पूरी प्रक्रिया में हर कदम पर मदद मिले, यानी बुआई से पहले और बुआई के बाद भी और फसल कटाई के बाद भी। सीधे तौर पर कहें तो फसलों के तैयार होने से लेकर बाजार में उसकी बिक्री तक, यानी बीज से लेकर बाजार तक सरकार कैसे मदद रूप हो सकती है, कैसे सुविधा बढ़ा सकती है, कैसे किसान को न्याय दिला सकती है, इसके लिए निर्णय कर रहे, किए जा रहे हैं, योजनाएं बनाई जा रही हैं। किसान कल्याण के लिए एक पूरी व्यवस्था बने, उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। बुआई से पहले किसान यह जान पाए कि किस मिट्टी पर कौन सी फसल उगानी चाहिए, उसके लिए सॉइल हेल्थ कार्ड शुरू किया गया। एक बार जब ये पता चल जाए कि क्या उगाना है, तो फिर किसानों को अच्छी क्वालिटी के बीज मिले और पूंजी की समस्या से गुजरना न पड़े। इसके लिए किसान ऋण व्यवस्था की, की गई, किसान क्रेडिट कार्ड का दायरा बढ़ाया गया। पहले खाद के लिए लंबी लंबी कतारें हुआ करती थी, लेकिन अब किसानों को यूरिया और अतिरिक्त खाद लेने के लिए वो आसानी से प्राप्त हो रहा है, कालेबाजारी नहीं करनी पड़ रही है। आज किसानों के लिए सौ प्रतिशत, शत प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट नीम कोटिंग वाला यूरिया देश में उपलब्ध है। बुआई के बाद जरूरत होती है सिंचाई की। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत आज देश भर में करीब करीब 100 सिंचाई परियोजनाएं पूरी की जा रही हैं। हर खेत को पानी मिले, इस लक्ष्य के साथ आगे बढ़ रहे हैं। किसानों को फसल फसल में किसी भी तरह का जोखिम ना हो, इसके लिए आज फसल बीमा योजना है। फसल कटाई के बाद जब किसान का उत्पाद बाजार में पहुंचता है, उसमें उसे अपने उपज की सही कीमत मिले, इसके लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ई नाम शुरू किया गया है, ताकि किसानों को अपनी उपज का पूरा पैसा मिल सके। और सबसे बड़ी बात कि अब बिचौलिए किसानों का प्रॉफिट हजम नहीं कर सकते, मार नहीं खा सकते, कटकी नहीं कर सकते। आइए देखते हैं इन योजनाओं से हमारे किसान भाई बहनों को क्या लाभ मिला, उनके जीवन में क्या बदलाव आया, और उन्हीं के मुंह से सुनेंगे, उन्हीं के अपने अनुभव से सुनेंगे तो शायद और देश के किसानों को भी एक अवसर मिलेगा कि हाँ, अगर वहां का किसान ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूं। आज मेरे सामने सबसे पहले छत्तीसगढ़ के कांकेर, जो कि आदिवासी क्षेत्र हैं, वहां के हमारे कुछ किसान भाई बहन मेरे सामने हैं। मैं सबसे पहले कांकेर के किसान भाइयों से उनकी बात, उनके अनुभव, उनकी उत्साहजनक बातें सुनना चाहता हूं। नमस्ते जी। हाँ, कांकेर के भाई बहन बताइए, किसान वहां के।
जय जोहार सर।
जय जोहार।
मैं जी मैं श्रीमती चंद्रमणि कौशिक, ग्राम पोस्ट कन्हारपुरी जी चंद्रमणि कौशिक सर।
क्या क्या शुभ नाम? चंद्रमणि जी, हाँ बताइए।
जी, ग्राम पोस्ट कन्हारपुरी, जिला कांकेर की रहने वाली हूँ। और हम लोग पहले दो एकड़ दो एकड़ में धान लगाते थे सर, उसमें ज़्यादा हम लोग को बेनिफिट नहीं मिलता था, मतलब पंद्रह से बीस हज़ार हमको आमदनी होता था और हमारे परिवार को उसमें संतुष्टि नहीं होता था। और फिर हम लोग बाद में गांव में दस पंद्रह महिला मिल के एक समूह जोड़े, उसमें कांकेर में सीताफल बहुत अधिक, जिसे दिल्ली में शरीफा के नाम से जाना जाता है सर, और हम उसी प्रोजेक्ट पर काम करने लगे तो भी कोचिया लोग वहाँ पच्चीस किलो सीताफल को साठ पचास में हमको ठग के ले जाते थे। फिर हम लोग आत्मा कृषि आत्मा परियोजना से हम लोग जुड़े उसके बाद हम लोग को जो पचास रुपए मिलता था उसमें हम लोग अभी सीधा सात सौ रुपये मुनाफा कमाते हैं सर। और इसी तरह हमारे साथ में अभी तीन सौ महिलाएं तीन सौ महिलाएं जुड़ी हैं और हम लोग को आत्मा परियोजना से फल तोड़ाई, ग्रेडिंग और बॉक्स में सीताफल भर के ले जाते हैं रायपुर में बेचने के लिए सर। और जो पल्प मशीन है और मेरे साथ और भी मेरे ग्रुप के साथी महिलाएं हैं, उधर पल्पिंग मशीन है सर। अरे हमारा पल्प है, हम लोग पल्प निकालने का भी काम करते हैं सर। आइसक्रीम बनाने का ट्रेनिंग दिए हैं, ये हम लोग का आइसक्रीम भी है सर। आप दूर में हो सर, नहीं तो फिर हम आपको टेस्ट भी करा लेते सर।
चंद्रमणि जी, आपकी पढ़ाई क्या हुई?
आठवीं सर।
आठवीं कक्षा थी। और आप इतना बढ़िया बोल लेती है, बीच बीच में अंग्रेजी शब्द भी बोल लेती है।
जी।
ये सीताफल भी लेके बैठी है क्या आप, कि वो बॉक्स है?
बॉक्स है सर, इसी में ले जाते हैं रायपुर, दुर्ग, भिलाई सर।
हाँ, और पहले की तुलना में आय कितनी बढ़ गई आपकी?
अभी दो गुनी हो गई है सर।
अच्छा, और जो महिलाएं आपके साथ काम कर रही है उनकी आय भी बढ़ गई होगी?
जी सर।
देखिए, मैं किसान भाइयों में ये दिखाता है कि मूल्य वृद्धि से, वैल्यू एडिशन से, जो पहले माल जैसा होता था वैसा बाजार बेचते थे तो कितना नुकसान होता था, और थोड़ा सा पैकेजिंग बदल दिया, सीताफल में और कुछ व्यवस्थाएं जोड़ दी, किसी ने आइसक्रीम बना दिया, देखिए किसानों को कितना लाभ मिलता है।
जी। जी। जी।
और इसलिए और, और उनकी आय भी बढ़ी।
जी। और
चंद्रमणि तो आठवीं कक्षा की पाठ है, कोई ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, उसके बाद भी आपने देखी कितने विश्वास के साथ बात कर रही है।
जी। जी।
आइए किसी और से भी बात करते हैं, चंद्रमणि की तरह और भी किसी का अनुभव होगा।
भैया जी प्रणाम, मैं आसाराम नेताम।
नमस्ते जी, जय जोहार।
जी प्रणाम भैया, मैं ग्राम बेवर्ती का किसान हूँ, आसाराम नेताम, कांके, विकासखंड कांकेर।
हाँ बताइए नेताम जी।
सर मैं जी सर, मैं पहले मेरे पिताजी के साथ चार एकड़ जमीन में खेती करते थे, मात्र धान का फसल। इसे सर हम लोग कृषि केवीके के संपर्क में आके और कृषि विभाग और मत्स्य विभाग में आकर समेत खेती शुरू किए, जिससे हमारा आय हुआ सर। जैसे चार एकड़ में हम साठ से सत्तर हजार रुपये कमाते थे और समेत खेती से जैसे मछली पालन और गाय पालन और हॉर्टिकल्चर से पौधा जो तालाब के मेड़ में जो रो, रोजगार गारंटी के तहत सर हमको सात तीन लाख रुपया सब्सिडी मिला था और उससे हमारा आय पाँच से छः लाख रुपया हुआ है।
ओहो। <laughs>
जी, जिससे हमारा परिवार खुशहाल है सर। और हमारे समन्वित खेती को देखकर आसपास के गांव वाले लोग भी समन्वित खेती करना चाह रहे हैं।
यानी आपने खेती के उपरांत दूध का काम किया, मछली का काम किया, गवर्नमेंट से तीन लाख रुपया मिला, आपका स्किल डेवलपमेंट हुआ, इन सब का मिला करके आपकी आय इतनी गुना बढ़ गई।
जी।
तो और भी किसान आपको पूछने आते हैं क्या, सीखने आते हैं क्या अगल बगल के?
सीख जी, सीखने आते हैं, सात से आठ गांव वाले सब सीखने आ रहे हैं, लगभग सत्तर से अस्सी किसान आ चुके हैं सर।
उनको फायदा हुआ?
जी, फायदा हो रहा है सर।
देखिए, यही सबसे बड़ा काम नेताम जी आपने किया है और मैं मानता हूं कि आपका प्रयास यही हमारे यहां कहते हैं ना, बहुत हाथों से जब काम होता है तो बड़ा परिणाम आता है।
जी।
चलिए और भी किसी से सुनेंगे, आपके इलाके में कौन है?
सर प्रणाम। सर मेरा नाम चित्रसेन सर मेरा नाम चित्रसेन सोनकर, ग्राम लारगांव, जिला कांकेर का किसान हूँ सर।
नमस्ते जी।
सर पहले मेरे पास सात एकड़ ज़मीन है सर, जिसमें धान का एक फसल का खेती करते थे सर। एक एकड़ सिंचित था सर उस समय।
हम्म।
तो कृषि विज्ञान केंद्र के मार्गदर्शन में सर अपने गांव में तीस किसानों को सर आठ सिंचाई पंप मिला, जिससे लगभग लगभग पैंतालीस एकड़ सिंचित एरिया हो गया सर।
ओहो।
जी सर। उसमें सर मक्का और सब्जी का खूब उत्पादन लेने लगे सर। उस समय अपन मोटरसाइकिल से ले जाते सर, बाजार जाते थे।
हम्म।
और अपने गांव में अभी तीन लोडिंग ऑटो हो गए सर, जिससे बाजार जा, जा रहे हैं सर। प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के अंतर्गत चार एकड़ में ड्रिप लगाए सर अपन, जिससे उत्पादन अपना सर तीन गुना हो गया।
ड्रिप ड्रिप कितना समय हो गया? ड्रिप लगाए कितना समय हो गया?
ये दो हज़ार पंद्रह में लगाया हूँ सर।
और?